हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, Pharmacy Council Of India द्वारा एक नया सर्कुलर जारी हुआ है, एक नया Notification आया है जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि 20 नवंबर 2024 को पब्लिक हुआ है, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हमारे जितने भी रजिस्टर्ड Pharmacist हैं भारत देश के अंदर, उन सब के लिए ज़रूरी है। और जितने भी ऐसे Pharmacist हैं जो कि किसी भी कॉलेज में पढ़ा रहे हैं, किसी भी pharmacy कॉलेज में एज अ टीचर के रूप में पढ़ा रहे हैं, उनके लिए भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो कि आपको जानना ज़रूरी है अगर आप Pharmacist हैं तो। क्या कुछ है इसके अंदर, सारी जानकारी हम देंगे इस नोटिस के बारे में। तो अगर आप Pharmacist हैं तो आप इस वीडियो को अंत तक देखना, तभी आपके जो है वीडियो समझ में आएगी। और वीडियो को लाइक करके चैनल को Subscribe भी कर देना दोस्तों।
तो दोस्तों, Notification देखने के लिए हमें Pharmacy Council Of India की वेबसाइट पे आ जाना है। तो हम Pharmacy Council Of India की वेबसाइट पे आ गए हैं। इसका डायरेक्ट लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप चाहें तो नई वेबसाइट पे भी जा सकते हैं pharmacy की, या फिर पुरानी वेबसाइट से भी आपको जो है नोटिस मिल जाएगा। तो यहाँ पे आने के बाद आप देख सकते हैं ये इसका डैशबोर्ड है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पॉलिसी एंड सर्कुलर लिखा है, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे और यहाँ सर्कुलर पे आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि जो सबसे पहला नोटिस है जो कि 20 नवंबर 2024 को पब्लिक हुआ है, इसी के ऊपर हम क्लिक करते हैं। जैसे ही हम दोस्तों इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये आप देख सकते हैं कि ये डाउनलोड होना शुरू हो गया है। ये पीडीएफ में खुल के हमारे सामने आएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये Notification पीडीएफ में खुल के आ गया है, जो कि pci की तरफ से आया है, सेंट्रल pci की तरफ से, जो कि पूरे भारत के सभी फार्मासिस्टों के लिए है। ऐसा नहीं है कि एक स्टेट के लिए है, ये यूपी के लिए है, बिहार के लिए है, ये छत्तीसगढ़ के लिए है, ये पूरे भारत के अंदर जितने भी रजिस्टर्ड Pharmacist हैं उनके लिए है। दे-, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ लिखा टू ऑल रजिस्टर्ड Pharmacist, मतलब उन फार्मासिस्टों के लिए है जो कि रजिस्टर्ड हैं, Pharmacy Council Of India में रजिस्टर्ड हैं, उनके पास जो है pharmacy रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट भी है और ग्रीन कार्ड भी है, उनके लिए है। जो ब-, बच्चे अभी pharmacy की पढ़ाई कर रहे हैं, डी Pharma या B Pharma कर रहे हैं, उनके लिए नहीं है। जो पास आउट हो चुके हैं और सर्टिफिकेट पा चुके हैं उनके लिए है ये। और अप्रूव्ड pharmacy इंस्टीट्यूट, ऐसे इंस्टीट्यूट, ऐसे कॉलेज जो pci से अप्रूव हैं उनके लिए भी है। उनके अंदर जो Pharmacist पढ़ा रहे हैं एज अ टीचर के रूप में, उनके लिए भी बहुत ज़रूरी इंपॉर्टेंट जो है ये नोटिस है। तो इस नोटिस के अगर आप सब्जेक्ट में देखेंगे कि इसमें क्या लिखा, तो इसमें लिखा है guidelines regarding verification of pharmacist profile with the Ayushman Bharat health account या फिर ABHA number to integrate pharmacist with the health care professional registry या एचपीआर। मतलब इसमें बताया है Notification में कि आपको अपनी Pharmacist प्रोफाइल को आभा नंबर से लिंक करना है। तो दोस्तों पहले आप ये जान लीजिए कि आपकी जो Pharmacist है उसकी प्रोफाइल कौन सी है।
तो हम आपको बता दें कि आज से करीब साल भर पहले pci ने एक नया जो है सिस्टम निकाला था, जिसमें डीजी फॉर्मेट करके आपने देखा होगा कि ऊपर कोने में डीजी फॉर्मेट से ऑप्शन आ रहा था और इसको जब हम खोल रहे थे तो इसमें अकाउंट बनाने का ऑप्शन था, मतलब सेंट्रल लेवल से रजिस्टर्ड होने का ऑप्शन आ रहा था, जिसमें बताया जा रहा था कि आप जो है आप सेंट्रल लेवल से भी रजिस्ट्रेशन नंबर पा सकते हैं। तो इसके रिगार्डिंग भी हमने वीडियो बनाई थी, जिसमें हमारे पास काफ़ी सारे कमेंट आए थे कि सर हमने अपना जो है यहाँ पे अकाउंट तो बनाया लेकिन अकाउंट खुल नहीं रहा, लेकिन ये अकाउंट भी खुलने लगा। जैसे ही दोस्तों हम अपना अकाउंट खोल के दिखाते हैं इस डीजी फॉर्मेट पे, तो हम यहाँ पे अपना आईडी और पासवर्ड डालते हैं और captcha I am not a robot पे क्लिक करते हैं। और दोस्तों इस पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं किस तरीके से हमारी प्रोफाइल खुल के आ गई। अगर आपने प्रोफाइल बनाई है तो आप भी अपनी प्रोफाइल खोल के देखेंगे तो इस तरीके से सब कुछ लिखा आ जाएगा। और जिसमें देख सकते हैं सबसे ऊपर लिखा है आभा नंबर नॉट वेरीफाइड अकाउंट, मतलब ये खुद बता रहा है कि आभा नंबर से अभी आपका अकाउंट जो है वेरीफाई नहीं है, लिंक नहीं है। और आप देख सकते हैं नीचे जो है आधार कार्ड नंबर आ रहा है, पैन कार्ड नंबर आ रहा है, ईमेल आईडी हमारी आ रही है, एड्रेस आ रहा है। तो इसी तरीके से आप अगर लॉगिन करके देखेंगे डीजी फॉर्मेट को तो इसी तरीके से आपका अकाउंट खुलने लगेगा। और इनने पहले ही जो है ऊपर बता दिया है कि आभा नंबर जो है वेरीफाई नहीं है, लिंक नहीं है। इतना आपको क्लियर हुआ कि Pharmacist की प्रोफाइल क्या है। अब दूसरा इसमें जो बताया है कि आयुष्मान भारत हेल्थ अकाउंट आभा, तो बहुत से बच्चे ये कन्फ्यूजन में होंगे कि आभा क्या है। तो दोस्तों आभा मतलब आयुष्मान भारत हेल्थ कार्ड, इस तरह का एक हेल्थ कार्ड है जो कि पूरे भारत में प्रोवाइड किया जा रहा है। टेक्निकल बंदों को भी दिया जा रहा है और जो नॉन टेक्निकल है, जो कि पढ़े लिखे नहीं है, उनके लिए भी है। इसमें क्या है कि आ, इसके अंदर सभी तरह के आपके हेल्थ रिकॉर्ड होंगे, आपने कौन सी दवाई कब खाई, पेशेंट ने कौन सी दवाई किस डॉक्टर से ली, सारी रिपोर्ट्स वगैरह और सारे एग्जामिनेशन सब कुछ इसी के अंदर होंगे। तो इसमें क्या होगा कि ये जो है अब Pharmacist को अपना ये कार्ड बनाना होगा और इसके अंदर Pharmacist को जो है सभी तरह के हॉस्पिटलों से कनेक्ट किया जाएगा, जोड़ा जाएगा। तो ये आभा नंबर आपको जनरेट करना होगा। और आप देखेंगे इस नोटिस में नीचे भी तो बता रखा है कि इस लिंक पे क्लिक करने के बाद आप जो है आभा नंबर जनरेट कर लीजिए। और दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम आपको आभा कार्ड बना के दिखाएंगे, फुल प्रोसेस दिखाएंगे कि आप किस तरीके से घर बैठे अपना आभा कार्ड जनरेट कर सकते हैं। तो वो वीडियो देखने के लिए आप जो है दोस्तों इस चैनल को Subscribe करें ताकि आपको उस वीडियो का Notification मिल सके। और दोस्तों इस Notification में आप नीचे आएंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे लिखा all registered pharmacist are requested to verify their DG Pharmart profile with the ABHA number on immediate base. मतलब आपको जो है इमीडिएट बेस पे अपने प्रोफाइल को आभा नंबर से कनेक्ट करना मतलब बहुत ज़रूरी है, आपको जल्दी करना है ये काम, जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। और आगे लिखा है the said verification must be completed with the timeline of 45 days from the date of issue of दिस सर्कुलर, मतलब इस सर्कुलर के जारी होने के 45 दिन के अंदर अंदर आपको ये काम करना है कि आपको अपना जो है डीजी फार्मेट को आभा नंबर से कनेक्ट कर लेना है, लिंक कर लेना है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ लिखा है 45 दिन के अंदर अंदर करना, मतलब जब से ये सर्कुलर जारी हुआ है, नोटिस जारी हुआ है, 20 नवंबर को ये जारी हुआ, तो उसके आगे को आप 45 दिन जोड़ लीजिए, 45 दिन के अंदर आपको ये काम करना है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे लिखा फेलिंग टू दिस, अगर ये फेल होता, आप ये काम नहीं करते 45 दिन के बाद, तो आपको जो है डिसेबल कर दिया जाएगा डीजी फार्मेट की प्रोफाइल से। जो डीजी फार्मेट की प्रोफाइल है उससे आपको डिसेबल कर दिया जाएगा। फिर नीचे लिखा है in case for new registration, मतलब जो अब बच्चे डीजी फार्मेट पे अपनी प्रोफाइल बनाएंगे, जिन्होंने पीछे नहीं बनाई थी, वो अब नया रजिस्ट्रेशन करेंगे डीजी फार्मेट पे, तो उनको जो है इंश्योर कर लेना है, वेरीफाई कर लेना है अपने अकाउंट को आभा नंबर से एट दिस दी टाइम, मतलब अपने टाइम पे अपने आभा नंबर को कनेक्ट कर लेना है। और अगर आप ये कनेक्ट नहीं करते, जैसे यहाँ लिखा without profile ABHA number link आप नहीं करते, तो आपको जो है कंसिडर नहीं किया जाएगा और आपका जो है रजिस्ट्रेशन वो इनकम्प्लीट माना जाएगा। तो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा सीरियस मैटर है ये। और दोस्तों यहाँ सी वाले पे बता रखा है किस तरीके से आप जो है अपना आभा नंबर जनरेट कर सकते हैं। यहाँ पे लिंक भी दे रखा है, इस लिंक पे क्लिक करने के बाद आप अपना आभा नंबर जनरेट कर सकते हैं। दोस्तों वैसे तो ये लिंक क्लिक नहीं होगा, लेकिन हम आपको नेक्स्ट वीडियो में आभा नंबर जनरेट करने का फुल प्रोसेस दिखा देंगे। और दोस्तों यहाँ डी वाले पे लिखा है it is requested to all pharmacy institutions, मतलब जितने भी देश भर में फार्मेसी कॉलेज है जो कि डी Pharma या फिर B Pharma करा रहे हैं और pci से अप्रूव कॉलेज है, वो जो है चेक कर लें अपनी फैकल्टी का कि उनका वेरिफिकेशन हुआ है नहीं, आभा नंबर जो है प्रोफाइल से लिंक है या नहीं, क्योंकि दोस्तों ये होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है फैकल्टी का। जैसे यहाँ लिखा आगे लाइन में, only ABHA verified profile of faculty will be considered by the PCI 2025-26 academic section. मतलब इसमें क्या रखा कि अगर आप कोई कॉलेज है आपका देश भर में, कोई भी आप कॉलेज चलाते हैं, कॉलेज वालों के लिए है ये कि अगर आप कॉलेज चलाते हैं जिसमें डी Pharma B Pharma आप करा रहे हैं और pci से अप्रूव कॉलेज है, तो अपनी फैकल्टी का आप चेक कर लें तो उनका जो है वेरिफिकेशन अभी तक हुआ है नहीं, उनका जो है आभा नंबर प्रोफाइल से लिंक हुआ है नहीं, क्योंकि ये होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो इसके बिना फैकल्टी को जो है कंसिडर नहीं किया जाएगा 2025-26 के सेशन में। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नोटिस है जिसमें सब कुछ आपको हमने बता दिया। अगर आपको अब भी कुछ समझ में नहीं आया हो तो आप हमसे comment बॉक्स में पूछ सकते हैं। और दोस्तों इस नोटिस में नीचे आप देखेंगे तो pci ने ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर दे रखा है। अगर आपको भी कोई क्वारी हो तो आप इससे जो है कांटेक्ट कर सकते हैं, इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर ईमेल आईडी पे ईमेल कर सकते हैं और आप जानकारी ले सकते हैं। तो आपको दोस्तों हमारी दी गई जानकारी कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब भी करें। दोस्तों फिर मिलते हैं आपसे नई वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।